हेलो दोस्तों, मैं हूं राघवेंद्र, आप सभी का Competition Community में स्वागत करता हूं। जैसा कि सभी को पता चल ही गया होगा कि हाल ही में पुलिस विभाग की तरफ से एसआई मेंस का जो डिटेल नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया है। इसी पे आज की हमारी जो विशेष चर्चा है वो रहेगी और छोटा सा एक सूचना आपको देना था, इसके रिगार्डिंग भी हम मिल रहे हैं। तो सबसे पहले अगर देखें तो कॉमन सिलेबस है उसमें आप देखें तो सबसे पहला लैंग्वेज आता है, उसके बाद आपका एप्टीट्यूड जी एस जी के का पार्ट है, उसके बाद आपका एप्टीट्यूड का सेक्शन है। तो ये जो तीन सेक्शन है उस पर हम लोग पहले चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए, जो भाषा को अगर देखें तो भाषा में सबसे पहले हिंदी आएगा। तो हिंदी में जो पारंपरिक जो सिलेबस होता है वही आपके ये हिंदी में है, जैसे पर्यायवाची है, विलोम है, तत्सम है, तद्भव शब्द है, ठीक है, समास है, आपका रस छंद अलंकार है। इसके साथ साथ जो हिंदी के कवि हैं उनके लेखक और रचनाएं हैं, साथ साथ जो आपके भारत के कवि हैं उनके बारे में भी आपको पढ़ना है यह। उसके साथ साथ थोड़ा सा एक्स्ट्रा आपको इसमें आपको देखने को मिलेगा काव्य बोध में, जिसमें प्रबंध काव्य क्या होता है, खंड काव्य क्या होता है, महाकाव्य क्या होते हैं, इसकी थोड़ी सी जानकारी आपको होनी चाहिए। और अपठित गद्यांश में आपको पद्यांश और आपको, अ, गद्यांश वगैरह भी थोड़ा सा पढ़ना है। तो ये हिंदी का जो सिलेबस कॉमन सिलेबस होते हैं वैसे ही है जो हमारे अन्य एग्जामों में देखने को मिलते हैं। थोड़ा सा एक्स्ट्रा पॉइंट आपको अगर दिख रहा होता है ये काव्य बोध आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा अगर इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश पर हमारे विस्तार से हमारे अजीत सर चर्चा करेंगे। इसके साथ साथ देखिए अगर जी एस जी के की बात करें, सामान्य अध्ययन की बात करें तो देखिए सबसे पहले इसमें ना साइंस आता है, सामान्य, सामान्य विज्ञान आएगा। आप ये समझ समझिएगा कि जो विज्ञान का सिलेबस है वो, वो तो अलग, जो पोस्ट के लिए भरे हैं वो अलग है। इसमें विज्ञान में सामान्य विज्ञान आएगा जिसमें आपको, आ, मानव रोग हो गए, आपके फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, बायोलॉजी के जो कुछ सेक्शन जो इंपॉर्टेंस होते हैं, ब्लड वाला, ब्लड वाला हो गया, आपका ह्यूमन ब्रेन हो गया, आपका डिजीज़ हो गए, वो सब सामान्य विज्ञान से संबंधित इसमें प्रश्न आपके रखे जाएंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए इतिहास की अगर बात करें, ध्यान समझिएगा, इतिहास वाले सेक्शन में भा-, स्पष्ट रूप से लिखा है भारत का प्राचीन इतिहास सामान्य इतिहास है और आपका आधुनिक भारत का इतिहास है। यानी ध्यान समझना, ये जो मध्यकालीन इतिहास है इसमें नहीं लिखा है और हमको सिलेबस के अकॉर्डिंग ही चलना होता है, पढ़ना होता है, तो सफलता हमारी सुनिश्चित होती है। तो ध्यान रखिएगा इसमें मध्यकालीन इतिहास का जिक्र नहीं है, तो यहाँ से प्रश्न आने की संभावना भी नहीं है। उसके बाद देखिए स्वतंत्रता के पश्चात का भारत, इसमें थोड़ा एक्स्ट्रा पॉइंट है। हमारी आज़ादी के बाद भारत का कैसे, कैसे भारत आज इस स्थिति में पहुंचा है उसको पढ़ना है, क्योंकि जब हम आज़ाद हुए तो जो देसी रियासतें थी उसको कैसे विलय कराया गया, जूनागढ़ रियासत कैसे हुआ, आपका हैदराबाद रियासत, कश्मीर रियासत कैसे हमारे विलय कराया। उसके बाद थोड़ा आगे बढ़ते हैं तो हमने चाइना के साथ वॉर देखी, फिर पाकिस्तान के साथ वॉर देखी, फिर हमारा फूड शॉर्टेज हो गया, तो फूड शॉर्टेज से हम लोग क्या किए, हरित क्रांति लेकर आए, आगे चल के श्वेत क्रांति हुआ, उसके बाद फिर बांग्लादेश का विभाजन, उसके बाद इमरजेंसी प्रोविजंस, और धीरे धीरे हमारे पास पैसों की कमी, फिर आपका एलपीजी की नीति, और ले देकर आज हम जो स्थिति में पहुंचे हैं, ऐसा भारत आपको पढ़ना है। इसमें पूरा स्वतंत्रता के पश्चात का भारत है।
इसके बाद अगर बात करें तो भूगोल की बात करें तो भूगोल में भी परंपरागत प्रश्न है। भारत का क्षेत्र यानी जो 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। मानसून, जलवायु, फसल और भारतीय जो शहर है वो उसके बारे में भी आपको थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। जनसंख्या, उद्योग, ये जो बंदरगाह, खनिज, बिजली, इसमें आपको थोड़ा सा एक एक जो फैक्चुअल चीज़ें हैं उसको आपको पढ़नी है। साथ साथ अगर अर्थशास्त्र की बात करें तो अर्थशास्त्र में देखिए मुद्रास्फीति, जनसंख्या, आपका गरीबी, बेरोजगारी, आपका उसके साथ औद्योगिक विकास, साथ साथ पंचवर्षीय योजनाएं। तो पंचवर्षीय योजनाओं का भी अपना अपना एक इतिहास है। जब आप आधुनिक भारत जब बढ़ते हैं, जब स्वतंत्रता के पश्चात की भारत की बात करते हैं तो उसमें आप पंचायती राज आपका सॉरी पंचायती पंचवर्षीय योजनाएं और साथ साथ आप ना आप पंचवर्षीय योजनाओं के साथ नीति आयोग और आपका जो योजना आयोग है उससे संबंधित भी जानकारी आपको रखनी है, तो इसको थोड़ा ध्यान रखिएगा। संविधान की बात करें तो देखिए भारतीय संविधान जो संविधान का बेसिक चीज़ है वो संविधान आएगा। साथ साथ भाग दो यानी नागरिकता आएगा, चुनाव संबंधी प्रावधान है, संसद है, आपका कार्यपालिका विधायिका यानी राष्ट्रपति के बारे में है, आपका लोकसभा राज्यसभा पढ़ना है चुनाव के बारे में, आपका चुनाव आपका चुनाव आयोग के बारे में पढ़ना है। साथ साथ आप देखिए नीति निर्देशक तत्व यानी भाग चार को भी आपको अच्छे से पढ़ना है। स्पष्ट रूप से लिखा है, जितना लिखा है उतना ही आपको पढ़ना है। एकदम टारगेटेड होकर अगर आप तैयारी करते हैं, एकदम पॉइंट टू पॉइंट तैयारी करते हैं तो सफलता एकदम आपको स्पष्ट रूप से आपको मिल जाएगी। उसके बाद देखिए सामान्य ज्ञान और current affairs की बात करें तो इसमें देखिए इसमें फैक्चुअल चीज़ें हैं, क्या क्या चीज़ें हैं तो इसमें अगर आप बात करें तो देखिए सबसे पहले लेखक आ जाते हैं, कौन ऑथर कौन बुक लिखा है, ठीक है। उसके अलावा खेल आपको पढ़ना है, current affairs से संबंधित जो है आपका छत्तीसगढ़ का करंट भी पढ़ना है, वर्तमान में क्या क्या चीज़ें चल रही हैं उसको भी आपको थोड़ा सा देखना होगा। साथ साथ अगर देखें नौ से लेकर पूरा अगर आप जाएँ चौदह तक तो पूरा छत्तीसगढ़ है। अगर छत्तीसगढ़ को आप तीन भागों में बांटो, जनरली पढ़ते हैं तो ज्योग्राफी का सेक्शन होता है, एक आपका आपका हिस्ट्री का सेक्शन होता है और साथ साथ एक कल्चर का सेक्शन होता है। तो ये जो तीन सेक्शन है, इन तीनों सेक्शन से प्रश्न आ रहे हैं। देखिए जैसे ये भूगोल का सेक्शन है, नदी, नरवा, घरवा, ये सब पर्यटन स्थल हो गया। साथ साथ इतिहास से प्रश्न आ गए आपके छत्तीसगढ़ का आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक आपका विकास हो गया, छत्तीसगढ़ महत्व व्यक्तित्व एवं जनसंख्या, कृषि, उद्योग, व्यापार वगैरह हो गया। तो ये सब जो है आपका आपका छत्तीसगढ़ के जनजाति कला आ गया। तो ये तीनों सेक्शन लगभग कवर है। यानी कहने का मतलब है छत्तीसगढ़ पूरा आपको पढ़ना है, ठीक है, क्योंकि इसमें कला भी दिख रही है, संस्कृति भी दिख रही है, आपका राजनीतिक आपका जो ट्रांसपोर्ट वगैरह है, ज्योग्राफी का जो सेक्शन है, भूगोल हो गया, और साथ साथ हिस्ट्री का सेक्शन भी आपको मिल रहा है। यानी छत्तीसगढ़ पूरा पढ़ना है। साथ साथ अगर देखें ये थोड़ा सा एसआई चूंकि आपका पुलिस विभाग में आपका ज्वाइनिंग है, इसलिए ये जो चीज़ें हैं ये एक्स्ट्रा आपको पढ़नी पड़ेंगी, जैसे कि मानव अधिकार, यातायात के नियम, राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे, साथ साथ प्रदूषण, जलवायु और वन्यजीव संरक्षण, ये तो भूगोल में भी आप कवर कर लोगे। तो ये सेक्शन थोड़ा सा एक्स्ट्रा है। साथ साथ देखिए एप्टीट्यूड पढ़ना, तो एप्टीट्यूड के बारे में जो जानकारी है वो हमारे सर देंगे। और उसके बाद देखिए ये जो अलग से अगर कोई व्यक्ति ये कॉमन सिलेबस के अलावा अलग से कुछ और भर्ती जैसे रेडियो वगैरह की भर्ती है उसके लिए भी आवेदन किया है, उसके लिए अलग से ये जो है आपका फिजिक्स का सिलेबस है, मैं पार कर दे रहा हूँ, आप चाहो तो रोक के देख सकते हो। आप केमिस्ट्री देखिए, ये केमिस्ट्री का सिलेबस है, साथ साथ आपका ये मैथ्स का है, और जो कंप्यूटर वगैरह का है वो आपका इसमें कंप्यूटर भी दिख जाएगा, ये अलग से कंप्यूटर के लिए आएगा, ठीक है। जो हमारा तीन जो सेक्शन है, जैसे आपका लैंग्वेज का हो गया और जीके जीएस और आपका एप्टीट्यूड, उसके अलावा जो अलग पोस्ट के लिए अप्लाई किए हैं उनके लिए सिलेबस।
नमस्कार साथियों, मैं अजीत कुमार आपके YouTube channel competition community पे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, कल के पहले तक हम लोगों के अंदर एक सस्पेंस था, एक डाउट था, एक कंफ्यूजन था कि अपने इंग्लिश में क्या कुछ पूछा जाएगा, किस टॉपिक से क्वेश्चन रहेंगे, किस टॉपिक से क्वेश्चन नहीं रहेंगे, ठीक है। लेकिन अब ये डाउट क्लियर हो चुका है क्योंकि इसका सिलेबस आ चुका है। देखिए सिलेबस में हम लोगों को क्या कुछ पढ़ना है, सबसे पहले सिलेबस की बात करते हैं। तो सिलेबस में सबसे पहले नंबर पर रखा गया एसे राइटिंग, अर्थात आपको क्या आना चाहिए, एसे राइटिंग आना चाहिए। फिर रखा गया ट्रांसलेशन। अब ट्रांसलेशन दो मोड में आना चाहिए आपको, हिंदी टू इंग्लिश भी आना चाहिए और इंग्लिश टू हिंदी भी आना चाहिए, यानी दोनों साइड से आपको आना चाहिए ट्रांसलेशन। इसके बाद ग्रामर की बात करते हैं। ग्रामर में देखिए क्या कुछ है, तो ग्रामर में आपको पढ़ना है टेंस, आपको पढ़ना है modals, article, narration, voice, preposition and clause. और जो कुछ भी आप यहाँ पे पढ़ेंगे, अर्थात Competition Community में जो कुछ भी पढ़ेंगे, ऑनलाइन क्लास में आप पढ़ें या ऑफलाइन क्लास में पढ़ें, क्लासेस दोनों मोड में अवेलेबल हैं। बिल्कुल नए अंदाज में पढ़ेंगे। जैसे आपको सामने यहाँ पे एक क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, ये क्वेश्चन किसका है, वॉइस का है। आपको यहाँ पे वॉइस चेंज करना है। अब आपके सामने एक नया कंफ्यूजन क्रिएट होता है। क्या कंफ्यूजन क्रिएट होता है, कैसे पहचाने दिया गया जो क्वेश्चन है वो एक्टिव में है या पैसिव में है। तो इसके लिए आपको वॉइस के बहुत सारे रूल्स एंड कॉन्सेप्ट को रट्टा मारने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको इंग्लिश इन द, इस अंदाज में पढ़ाया जाएगा कि यदि आज के पहले आपने कभी इंग्लिश जिंदगी में नहीं पढ़ा था, फिर भी आपसे क्वेश्चन देखते के साथ बनेंगे। देखिए कैसे, यहाँ पे जो क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, इसमें क्या दिखाई दे रहा है, मस्ट। अब मस्ट क्या होता है, मस्ट होता है हमारा मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब, ठीक है। तो किसी भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब के साथ यदि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म अवेलेबल हो तो वो सेंटेंस होता है एक्टिव में। और जब आप उसका वॉइस चेंज करते हैं, पैसिव से एक्टिव में ले जाएं या एक्टिव से पैसिव में ले जाएं, ठीक है, दोनों ही कंडीशन में मॉडल वर्ब जो क्वेश्चन में गिवन होता है उसको हम चेंज नहीं करते, ठीक है। अब एक्टिव से पैसिव में जब ले जाना होता है तो मॉडल वर्ब के साथ हम लोग लगाते हैं बी ई बी प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। आ जाइए चेक करें, तो यहाँ था मस्ट, ऑप्शन नंबर सी और डी में देखिए मस्ट का प्रयोग नहीं किया गया, तो ये दोनों ऑप्शन हमारे कैंसिल हो गए। अब यहाँ पे देखिए बी ई बी का प्रयोग कर लिया गया, modal verb plus B E B plus verb का थर्ड फॉर्म, अर्थात हमारा जो आंसर होगा या तो ऑप्शन नंबर ए या तो ऑप्शन नंबर बी। अब जरा ध्यान दीजिएगा, पैसिव में हम लोग आमतौर पे किसका यूज करते हैं, आमतौर पे हम लोग प्रीपोजिशन बाय का प्रयोग करते हैं, इसलिए हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर बी। तो यही नहीं, इससे और भी अच्छे तरीके से और भी रोमांचक और बिल्कुल आसान तरीके से आपको इंग्लिश पढ़ाई जाएगी। आप चाहें तो हमारे क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं, ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों में से किसी भी मोड में। अब इससे आगे की जानकारी आपको हमारे सर।
हेलो एवरीवन, तो मैं आपके लिए लेकर आया हूं भाई एसआई मेंस का एक हमारे पास विषय है एप्टीट्यूड टेस्ट, उसका सिलेबस सिलेबस यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। देखिए सिलेबस की बात करूं तो एप्टीट्यूड टेस्ट में एक तो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होता है, दूसरा रीजनिंग एबिलिटी होता है। तो रीजनिंग का सेक्शन आपको सबसे ज़्यादा दिखेगा। तो यहाँ पर अगर आप यहाँ पर टॉपिक देखें तो टोटल यहाँ पर हमारे पास पंद्रह हैं और इस पंद्रह में यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो है वो तेरह और चौदह में दिख रहा है, मतलब ये पूरा का पूरा यहाँ पर जो दिख रहा है आपको रीजनिंग है। तो अब यहाँ पर रीजनिंग का वेटेज हम बात करें तो रीजनिंग का वेटेज मैं बोल सकता हूँ कि अस्सी परसेंट के आसपास है, ठीक है। मतलब 200 में से मैं बोल सकता हूँ 160 मार्क्स का जो प्रश्न आएगा वो सिर्फ और सिर्फ रीजनिंग से आएगा। तो अब इसके बारे में यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर सिलेबस देखिए, एनालॉगी है, कोडिंग डिकोडिंग है, वर्गीकरण क्लासिफिकेशन, सीरीज, सीरीज की बात करेंगे तो सीरीज में वर्बल सीरीज भी आता है, मतलब लेटर वाले सीरीज भी आते हैं और नंबर सीरीज भी आते हैं, ठीक है। उसके बाद ऑर्डर एंड रैंकिंग यहाँ पर हमें दिया गया है। फिर आप देख सकते हैं दिशा एवं दूरी, ठीक है, डायरेक्शन डिस्टेंस जिसको बोलते हैं वो है हमारे पास। फिर है यहाँ पर हमारे पास वर्णमाला या शब्द परीक्षण, मतलब ये हमारा हो गया अल्फ़ाबेट टेस्ट, वो शब्द निर्माण हमको बनाना होता है, मैट्रिक्स से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछा जाएगा, ठीक है। वेन डायग्राम की बात करें तो वेन डायग्राम में सिलॉगिज्म है, सिलॉगिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है। सिलॉगिज्म का पूरा का पूरा एक कंप्लीट यहाँ पर हम बोल सकते हैं चैप्टर है, इसको अच्छे से पढ़ना होता है, इसके कॉन्सेप्ट अच्छे से सीखने होते हैं। फिर यहाँ पर आपका लॉजिकल वेन डायग्राम बनाने आता है, फिर एक एनालिसिस बेस्ड वेन डायग्राम दिया जाता है। उसके बाद यहाँ पर पजल, तो पजल में मैं आपको बता दूं कि पजल वाले प्रश्न तो आएंगे, पहली तो आएगा, साथ में यहाँ पर आपका जो प्रश्न आएंगे वो सिटिंग अरेंजमेंट के भी होंगे, मतलब लीनियर सिटिंग अरेंजमेंट, मतलब एक पंक्ति में कुछ लोग बैठे हैं, या फिर सर्कुलर सिटिंग अरेंजमेंट, एक टेबल में सर्कुलर टेबल में कुछ लोग बैठे हैं, इस प्रकार के प्रश्न आपको देखने मिलेंगे। फिर आपके पास डेटा इन, यहाँ पर डेटा पर्याप्तता, मतलब आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें अलग से घन और देखिए अलग से एक चैप्टर होता है क्यूब एंड डाइस, घन और डाइस, ठीक है, पासा अलग से एक चैप्टर होता है, उसको इसी में दे दिया, कोई दिक्कत नहीं। अंक अंक गणित संचालन और आदि लिखा हुआ है, मतलब और भी टॉपिक्स हो सकते हैं इनमें। अंक गणित संचालन की बात करेंगे तो मैथमेटिकल ऑपरेशन, ठीक है, यहाँ पर बॉडमास रूल वगैरह यूज करके मैथ्स प्रॉपर यहाँ पर हमको अप्लाई करना होता है, मैथमेटिक्स से कॉन्सेप्ट्स अप्लाई करके क्वेश्चन सॉल्व करना होता है। फिर गैर मौखिक तर्क की बात करें तो यहाँ पर गैर मौखिक तर्क का मतलब हो गया आपका non verbal reasoning, non verbal part, जिसमें इमेज वाले सवाल दिखने मिलते हैं, पेपर कटिंग एंड फोल्डिंग से प्रश्न आ सकते हैं, एम्बेडेड फिगर से सवाल आ सकते हैं, इसमें क्यूब और डाइस को भी दे दिए हैं। काउंटिंग ऑफ फिगर्स मतलब गिनती यहाँ पर हमको करना होता है, काउंटिंग ऑफ ट्रायंगल्स दे दिया, अभी कितने ट्रायंगल्स हैं, कितने क्यूब्स हैं, कितने स्ट्रेट लाइंस हैं, ये सारी चीजें हो गई, ठीक है। उसके बाद ये अगर हम बात करें क्वांटिटिव एप्टीट्यूड, तो इसके बारे में आपको सर ज़्यादा अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएंगे, ठीक है, हमारे आशीष सर हैं वो अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएंगे। और यहाँ पर तार्किक और विश्लेषणात्मक तर्क में देख सकते हैं कैलेंडर है, रिश्तों की समस्या मतलब यहाँ पर आपका हो गया ब्लड रिलेशन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम देख सकते हैं लाइन ग्राफ बाई चार्ट, ये तो आपका मैथ्स का है, ठीक। तो आप देखेंगे तो ये क्वांटिटिव एप्टीट्यूड के कुछ ही हैं, बट यहाँ पर मैक्सिमम जो है 80% आप सिलेबस देख रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर आपको रीजनिंग सेक्शन से। और मैं आपको एक ओवरऑल बताऊं तो देखिए दो महीने ढाई महीने अगर आप अच्छे से मेहनत करके पढ़ लेते हैं ना, तो दो ढाई महीने में आराम से ये जो है आराम से आप इसको कवर कर लेंगे, सिलेबस जो है आराम से कवर हो जाएगा आपका एप्टीट्यूड टेस्ट का, ठीक है। तो I hope आपको ये इंफॉर्मेशन अच्छा लगा हो। चलिए भाई, अगले बार अगला जो होगा वो आपको सर बताएंगे।
हेलो दोस्तों, आज हम डिस्कस कर रहे हैं CG SI MAINS का सिलेबस जो है उसमें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में कौन-कौन से चैप्टर्स आपके इंपॉर्टेंट हैं, इस बारे में डिस्कशन छोटा सा रखने वाले हैं। तो आइए बात करें, इससे पहले आपने अदर सब्जेक्ट के देख चुके हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में क्या-क्या इंपॉर्टेंट है और किस तरह से आपको पढ़ने, कौन-कौन से चैप्टर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं CG SI में मेंस में, उसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम देखते हैं तो 13 नंबर का कॉलम और 14 नंबर का कॉलम, ये आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का सिलेबस है जो कि ऑफिशियली आपको मिल चुका है। आप इसमें देख सकते हैं कौन-कौन से चैप्टर सबसे पहले दिख रहा है आपको, संख्या और संबंध यानी कि नंबर्स और उनके रिलेशन। देन इसके बाद सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन, सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चंस में स्क्वायर आपको याद करने पड़ेंगे, क्यूब्स याद करने पड़ेंगे, स्क्वायर रूट की जरूरत पड़ेगी, क्यूब रूट की जरूरत पड़ेगी, और साथ ही साथ कुछ अलग टाइप के सवाल भी आते हैं मल्टीप्लीकेशन वाले, सीरीज वाले, जिनके आप क्वेश्चंस कह सकते हैं, उस टाइप के क्वेश्चंस भी देखने को मिलते हैं। दशमलव और भिन्न, दशमलव और भिन्न से आप भली भांति परिचित हैं क्योंकि इसमें सवाल आते हैं दशमलव वाले कुछ नंबर्स होते हैं जिनको हम आवर्ती संख्याएं भी कहते हैं, यानी कि अब जो परिमेय संख्याएं हैं उनको दशमलव से भिन्न में, भिन्न में बदलना, उस प्रकार के क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। फिर इसके बाद अनुपात और समानुपात की अगर हम बात करें तो अनुपात समानुपात के क्वेश्चन तो हो ही गए, इसके अलावा अनुपात समानुपात के अंदर ही एजेस यानी कि आयु संबंधी प्रश्न वाले सवाल भी आपको देखने को मिल सकते हैं, तो उसकी भी आपको तैयारी करके चलनी है। इसके बाद प्रतिशत जो है इसके अंदर दो और चैप्टर आते हैं, प्रतिशत वाले सवाल हो गए, प्रतिशत के बाद आपका लाभ और हानि यानी प्रॉफिट एंड लॉस के क्वेश्चंस, और साथ ही साथ आपको देखने को मिल सकते हैं सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट यानी कि साधारण और चक्रवृद्धि ब्याज वाले सवाल। फिर इसके बाद बात करें औसत, तो माध्य, मीडियन, माध्यिका, ये वाले क्वेश्चंस यानी आप ये कह सकते हैं कि औसत के साथ में ही आपको स्टैटिस्टिक्स वाले जो सिंपल फॉर्मूला पर बेस्ड क्वेश्चन होते हैं वो देखने को मिल सकते हैं। इसके बाद आपको देखने मिलेगा सरल और यौगिक वाले सवाल। फिर इसके बाद समय और कार्य, टाइम एंड वर्क, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपके एग्जामिनेशन के हिसाब से। दूसरा इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपका चाल, समय और दूरी, टाइम, स्पीड एंड डिस्टेंस। फिर क्षेत्रमिति के अंदर आपको सवाल देखने को मिलते हैं क्षेत्रफल और आयतन यानी एरिया एंड वॉल्यूम वाले। फिर इसके बाद समीकरण, इक्वेशन पर बेस्ड क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। तो ये हो गया आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का कंप्लीट CG SI MAINS का सिलेबस। इसके बाद के लिए आपको बाद में सर बाकी चीजें बताएंगे।
एक और सूचना मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ, जैसे कि विदित है कि हमारी टेस्ट सीरीज एसआई मेंस की चल रही है, जिसमें से पाँच टेस्ट ऑलरेडी हो चुके हैं, टोटल 21 टेस्ट होने वाले हैं। तो इसमें अगर हम बात करें तो जो अभी मेंस एसआई एसआई मेंस का जो नया आपका सिलेबस आया है, अब हम अपने सिलेबस को रीशेड्यूल कर रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग बना रहे हैं। तो जो बच्चे हमारे इनरोल हो चुके हैं और जिन्होंने अभी इनरोलमेंट नहीं किया है, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अब जो हमारा आने वाले जो टेस्ट होंगे वो अब एसआई जो भर्ती है उसका जो मेंस का सिलेबस नया, उसके अपडेटेड आपका जो शेड्यूल है उसके अकॉर्डिंग होगा। तो ध्यान रखेंगे, जिन्होंने नहीं किया है वो हमारे सेंटर में विजिट करके या कॉल करके रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। बहुत ही नॉमिनल फीसेस हैं और अपनी सफलता जो है सुनिश्चित कर सकते हैं। और लास्ट में एक बात और कहना चाहता हूँ, COCO हमेशा आपके सामर्थ्य को सलाम करता है, आपकी कोशिश को हमेशा प्रणाम करता है। तो इसके लिए संडे को यानी दो तारीख को सामर्थ्य को सलाम कार्यक्रम के तहत एक ओपन स्कॉलरशिप आयोजित की जा रही है और इसमें आप पार्टिसिपेट करके फ्री स्कॉलरशिप यानी फर्स्ट सेकंड थर्ड रैंक को 19, 18 एंड 70% स्कॉलरशिप आप ले सकते हैं। तो इसी सूचना के साथ अपनी वाणी को विराम देता हूँ। धन्यवाद।